jyotishshastra में माना गया है, जब कुंडली में ग्रहों की स्थिति विपरीत होती है तो ऐसे में व्यक्ति की शादी में अनेक बाधाएं आना शुरू हो जाती हैं या फिर शादी की बात तय होते ही टूट जाती है। इस तरह की स्थिति से बचने के लिए कुछ आसान उपाय जिनको करने से जल्दी बनेंगे शादी के योग। कभी भी अकेले भगवान राम, कृष्ण और शिव की पूजा ना करें, इससे विवाह में देरी होती है। विवाह में देरी से बचने के लिए राम सीता, कृष्ण राधा या शिव पार्वती की युगल प्रतिमा की पूजा करनी चाहिए। गुरु को विवाह का प्रमुख कारक माना जाता है। गुरु की स्थिति विपरीत होने पर विवाह में देरी होनी शुरू हो जाती है। इससे निजात पाने के लिए गुरुवार के दिन केले के पेड़ की पूजा करें, पीला वस्त्र धारण करें, हो सके तो गुरुवार का व्रत भी कर सकते हैं। विवाह के योग बनने लगे, इसके लिए आपको कुंडली में अपने शुक्र को मजबूत करना होता है। इसके लिए रोजाना पानी में इलायची मिलाकर स्नान करें। यदि मंगल के चलते विवाह में बाधाएं आ रही हैं तो हर मंगलवार के दिन हनुमान मंदिर जाएं और बजरंगबली को सिंदूर अर्पित करें। प्रतिदिन दुर्गा सप्तशती से अर्गला स्तोत्रम का पाठ करने से अविवाहित जातकों का शीघ्र विवाह बनने लगता है, विवाह के योग बनने लगते हैं। शीघ्र विवाह के लिए पूजा स्थल पर नवग्रह यंत्र स्थापित करें और उसकी सच्चे मन से पूजा करनी चाहिए। उंगली में पुखराज की अंगूठी धारण करें, इससे शीघ्र विवाह के योग बनते हैं और जब विवाह संपन्न हो जाए तो इस अंगूठी को बहते जल में प्रवाहित कर देना चाहिए। यदि कोई लड़का किसी लड़की को विवाह के लिए देखने जा रहा होता है तो उसे घर से गुड़ खाकर जाना चाहिए। इससे बात पक्की होने के आसार बहुत जल्दी बनने लगते हैं। भोजन में केसर का सेवन करें। ऐसा करने से विवाह की संभावनाएं तेज हो जाती हैं, प्रबल हो जाती है। एक अन्य उपाय जिसमें आप गौरी शंकर रुद्राक्ष को भी धारण कर सकते हैं।
विवाह योग्य लड़की गुरुवार के दिन तकिए के नीचे हल्दी की गांठ को पीले कपड़े में लपेट कर रखे। ऐसा करने से शीघ्र हाथ पीले होने के शुभ योग बनते चले जाते हैं। यदि लड़के की विवाह में देरी हो रही हो तो मिट्टी के कुल्हड़ में मशरूम भरकर किसी भी मंदिर में जाकर उसे दान करें। ऐसा करने से लड़के का विवाह शीघ्र होगा।